और वही क्या हाल सबके, कैसे हो सब? फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात कर लेते हैं बिग बॉस के बारे में। तो गाइस आपको पता होगा आज सैटरडे है, यानी कि वीकेंड का वार, सलमान खान आएंगे एंड वो कुछ ही घंटों में टेलीकास्ट होने वाला है। लेकिन उससे पहले मैं आपको फटाफट अपडेट्स देता हूं कि आज के वीकेंड के बारे में क्या क्या होगा एंड क्या क्या हो सकता है, तो वीडियो को एंड तक जरूर से देखना। तो सबसे पहले एक दो लाइव फीड अपडेट देता हूँ। तो एलविश एंड fukra insaan साथ में बैठे हुए थे एंड वो लोग बात करते हैं बेबिका को लेके। वो लोग बेसिकली बात कर रहे थे कि अभी के टाइम में जितने भी कंटेस्टेंट है वो लोग कितना कॉन्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, कौन एक्टिव है एंड कौन कुछ नहीं कर रहा। तो एलविश अभिषेक को ये कहते हैं, चाहे भी या फिर नहीं चाहे, पर बेबिका ने शो को बहुत कुछ दिया है, चाहे वो नेगेटिव दिखे या फिर विलेन दिखे, विलेन बनना भी एक बड़ा टास्क है शो में। यस, एलविश की बात पूरी सही है, बिग बॉस शो ही ऐसा है जहां पे अगर कभी कभी आप नेगेटिव रोल भी प्ले करते हो तो लोग आपको पसंद करेंगे। ऑल्सो इसके बाद वहीं पर आशिका भी आ जाती है। तो fukra insaan एलविश एंड आशिका को ये कहते हैं कि यार अगर तुम दोनों वाइल्ड कार्ड में नहीं आते तो कल हमारा फाइनल होता। बट नेक्स्ट लाइन में वो कहते हैं अब तो आंधी आए तूफान आए, घर जाने का समय आ रहा है, यानी कि भैया वो दिल से चाहते हैं कि जल्दी से शो खत्म हो। ऑल्सो आपको याद होगा आज से कुछ दिनों पहले के न्यूज वीडियो में मैंने आपको बताया था कि फैमिली वीक होने वाला है, यानी कि कंटेस्टेंट में कुछ फैमिली मेंबर्स आ सकते हैं घर के अंदर, तो वो चीज इसी वीक से स्टार्ट हो जाएगा। एंड एज पर रिपोर्ट्स मैं आपको बताता हूँ कि कुछ कंटेस्टेंट कौन कौन फैमिली मेंबर आएंगे। सो मनीषा रानी के फादर आएंगे, जिया शंकर की मम्मी आएंगी, fukra insaan की भी मम्मी आएंगी एंड बताया जा रहा है कि Elvish Yadav की फैमिली से कोई नहीं आएगा, शायद उनके फ्रेंड आ सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि सलमान खान कौन कौन से टॉपिक को कवर करेंगे। तो आपको पता होगा एक टास्क में बेबिका मनीषा को धक्का दे दी थी, तो सलमान खान उसी चीज को लेके बेबिका को डांटेंगे। देन fukra insaan की भी क्लास लगेगी। जी हाँ, जो एक टास्क के टाइम है fukra insaan एंड अविनाश की फाइट हो गई थी। अब गाइस fukra insaan एग्जैक्टली अविनाश को क्या कहते हैं उसका तो मुझे वीडियो नहीं मिला, लेकिन थोड़ा बहुत मुझे पता है तो मैं आपको बताता हूँ। fukra insaan ने कहा था अविनाश को कि भाई तू छत्तीस साल का हो गया लेकिन फिर भी तेरे में दिमाग नहीं है। एंड अविनाश उनको रिप्लाई में कहे थे तू क्या जिंदगी भर छब्बीस साल का ही रहेगा, तेरी तो एज बढ़ेगी ना। अगर आप में से किसी को एग्जैक्टली याद है तो आप comment कर सकते हो। तो सलमान खान abhishek malhan को डांटेंगे एज शेमिंग के लिए। इसके बाद थोड़ा बहुत बातचीत होगा एलविश एंड मनीषा का बॉन्ड को लेके, कनेक्शन को लेके, क्योंकि आपको पता होगा मनीषा रिसेंटली प्रपोज कर दी थी एलविश को। एंड रिसेंटली जो टास्क हुआ था टिकट टू फिनाले, जो कि Elvish Yadav की टीम जीत गई थी, उसका क्रेडिट जिया को जा सकता है। उस पर सलमान खान कह सकते हैं कि ये क्रेडिट जिया को जाएगा। पता नहीं भाई कैसा जाएगा, क्योंकि टीम सी अगर जीती है तो वो एलविश की वजह से जीती है, ऑब्वियसली उनके फैंस ने जो इतना वोट किया। अगला टॉपिक जो सलमान खान कवर करेंगे वो होगा abhishek malhan एंड जिया को लेके ही। सलमान अभिषेक को कहेंगे कि तुम अपने इमोशन छुपा रहे हो एंड उसके सामने फेक बन रहे हो, यानी कि अंदर ही अंदर तुम उसको लाइक करते हो लेकिन सबके सामने बोल नहीं रहे। फिर पूजा की कास्टिंग को लेके बात होगा जो कि जस्ट कल ही टास्क हुआ। And last but not the least, क्या aashika Bhatia का एविक्शन होगा, क्योंकि आपको पता होगा आशिका एंड मनीषा नॉमिनेटेड है दिस वीक। तो हाँ गाइस आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर मोर अपडेट्स। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।